नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत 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 ही मज़ेदार वाली सब्ज़ी। अब आप कहेंगे कि बैंगन कब से मज़ेदार हो गया, पर इस तरीके से बनाओगे तो सच में वो हो सकता है। देखो, दो से तीन बैंगन ले लो, पानी से अच्छे से धोकर ऐसे लंबे लंबे टुकड़ों में काट लेना है, डंठल को निकाला और उसके बाद इसे पानी में ही रखना है ताकि ये काले ना पड़े। और दो से तीन टमाटर को काट कर मिक्सर में डालकर आपको ढककर पीस लेना है। कढ़ाई में डाल देना है तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो ये जो बैंगन के कटे हुए टुकड़े हैं ना, वो आपको डाल देने हैं और एकदम ये ऊपर से सुनहरे हो जाए तब तक इसे आपको फ्राई करना है, यानी कि तलना है। तो बस इसी तरीके से इसे मिलाते जाए और इसे अच्छे से फ्राई कर लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मतलब इसे पूरा नहीं करना है, बस इसका अच्छे से हो जाना, बस इतना ही, क्योंकि अभी ये ग्रेवी के साथ भी पकेगा। तो बस इस तरीके से कुरकुरे हो जाने चाहिए, क्रिस्पी क्रिस्पी बैंगन। तो इसे आपको निकाल लेना है। बहुत ज़्यादा तेल था तो मैंने सिर्फ एक चम्मच जितना ही रखा, बाकी बचा निकाल लिया। इसके अंदर चौथाई चम्मच जीरा, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। तुरंत ही मसालों को मिलाने के बाद ना ये पीसे हुए टमाटर डाल देना। अगर रुकोगे तो मसाले जल सकते हैं, इसलिए तुरंत ही आपको डाल देना है पीसे हुए टमाटर। एक से दो मिनट तक भूनना है। उसके बाद इसके अंदर आपको एक कप पानी डाल देना है और स्वाद के अनुसार नमक डालकर इसे अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये बैंगन जो हमने फ्राई करके रखे थे, इसे एक बार इस तरीके से मिला लेंगे और बस इसे ढककर बिल्कुल लो फ्लेम पर, यानी कि धीमी आंच पर लगभग चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये मज़ेदार वाली बैंगन की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तेल में जीरा डालने के बाद डायरेक्ट मसाले डालोगे ना तो सब्ज़ी का कलर तो अच्छा आएगा ही, पर स्वाद भी बढ़िया आएगा। अब ये सब्ज़ी आप ले सकते हैं चावल, रोटी, खिचड़ी, बाजरे की रोटी, इन सभी के साथ। तो इसे ज़रूर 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 ट्राई कीजिए, बहुत ही मज़ेदार है। एक बार ट्राई करेंगे, बार बार अपने आप बनाएंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.